सब्सक्राइब करें ABP Ganga.
इस वक्त हमारे साथ बातचीत के लिए मौजूद है कांग्रेस के वरिष्ठ नेता pramod tiwari जी। सर, आज हमीरपुर में उपचुनाव हो रहे हैं, उपचुनाव की घोषणा हो चुकी है। अगर हम देखें तो कांग्रेस पार्टी फाइट कर रही, कितनी उम्मीदें हैं आपको इस उपचुनाव से?
मुझे पूरी उम्मीद है, जनता बहुत नाराज है। मैं खुद हमीरपुर गया था, जहाँ जहाँ उपचुनाव हो रहे हैं बहुत सी जगहों पर मैं गया था। जानवरों, जो आवारा जानवरों की समस्या है, बढ़ा हुआ पेट्रोल का दाम, डीजल का दाम उत्तर प्रदेश में, बिजली के दाम दो बार बढ़ा दिए गए हैं जबकि बिजली पहले से कम आ रही है। दैवी आपदा बाढ़ आई है, लोगों को सहायता नहीं मिल रही है और कानून व्यवस्था पूरी तरह ध्वस्त हो चुकी है। तो जनता का मन सरकार से उसका खिलाफ जाने का है और मुझे पूरा भरोसा है कि वो उसका प्रदर्शन अपने मतदान के जरिए करेगी।
सर, प्रियंका जी लगातार कई सारे कार्यकर्ताओं से मिल रही हैं, क्या आपको उम्मीद है कि जो इतना उन्होंने परिश्रम किया है उसका फल मिलेगा, कोई उपचुनाव आप जीतने में कामयाब होंगे?
मैं प्रियंका जी को बधाई देना चाहता हूँ, प्रियंका जी को शुभकामनाएं देना चाहता हूँ। वो जनरल सेक्रेटरी के रूप में हर जिले के कार्यकर्ताओं से मिल रही हैं, हर वर्ग के लोगों से मिल रही हैं, सबकी बातें सुन रही हैं और उसके बाद फिर उस पर चर्चा भी कर रही हैं। और मैं देख रहा हूं कि हर संवेदनशील विषय पे उनकी प्रतिक्रिया भी आ रही है। तीन मुद्दे उन्होंने उठाए। सोनभद्र सफलतापूर्वक सरकार को मुआवजा देना पड़ा और जो जो चाहा उन्होंने, जो उनकी मांग थी, पूरा करना पड़ा। उन्नाव रेप पीड़िता पे प्रियंका जी ने आवाज उठाई, सुप्रीम कोर्ट ने भी वही माना और आज वो न्याय की ओर बढ़ रहा है। तीसरे मुद्दे पर शाहजहांपुर वाले पे भी वो बोली और नतीजे के तौर पर आज देखिए कोई कार्रवाई हो रही। बढ़े बिजली के दाम पर, पेट्रोल के दाम पर उन्होंने प्रदर्शन कराया, लालटेन आंदोलन चलवाया। तो मैं बधाई देना चाहता हूं कि सही दिशा में कांग्रेस को लेकर वो चल रही।
सर, अगर बात करें तो उत्तर प्रदेश सरकार ने अब निर्णय लिया है कि जितने भी पूर्व मुख्यमंत्री हैं, मंत्री हैं, उनका ना किसी प्रकार से टैक्स भरा जाएगा, ना उनकी गाड़ियों का खर्च उठाया जाएगा। मुलायम सिंह यादव की गाड़ी का जो खर्चा है उसे उठाने से मना कर दिया है।
देखिए, वो पूर्व मुख्यमंत्री के रूप में नहीं था, सुरक्षा के कारणों से था और ये गलत हो रहा है। अगर किसी की सुरक्षा को खतरा है तो उसे सुरक्षा की कमी नहीं करनी चाहिए। जहाँ तक मेरी जानकारी, वो गाड़ियाँ ऐसी हैं जिनके सेंसर के द्वारा विस्फोट नहीं कराया जा सकता, जो बहुत सी ऐसी हैं जो पूरी तरीके से किसी भी आक्रमण की प्रतिरोधी क्षमता रखती हैं। तो मुलायम सिंह जी से हटाया नहीं जाना चाहिए। ये किसी भी नेता से, अखिलेश जी की जो सुरक्षा कम की गई उसे भी नहीं हटाया जाना चाहिए। मैं तो एक कदम आगे बढ़ के करता हूँ कि उप मुख्यमंत्री जो उत्तर प्रदेश सरकार के हैं उनकी सुरक्षा नहीं हटनी चाहिए थी, मंत्रियों की सुरक्षा नहीं हटनी चाहिए थी।
मैं खुद जानता हूं इनके मंत्रियों की को गंभीर खतरा है, पर हटा लिया गया है। तो ये सरकार जिस ढंग से काम कर रही है वो ठीक नहीं है।
सर, सेना प्रमुख जनरल बिपिन रावत ने बयान दिया है, कहा है कि कश्मीर में लोगों का संवाद जारी है, लेकिन जो पाकिस्तान परस्त लोग हैं और पाकिस्तान का घाटी से उनका संवाद बंद हुआ है।
मैं सिर्फ इतना कहना चाहता हूं कि भारत की सेना का गौरवशाली इतिहास है। सन पैंसठ में इसी सेना ने छोगिल नहर पार करके लाहौर में दस्तक दी थी। इंदिरा जी के नेतृत्व में पाकिस्तान को दो टुकड़े में बांटा था। बहादुर सेना है इस देश की। मैं उनके राजनीतिक बयान से उनको अलग रखना चाहता हूं और यही आशा अपेक्षा करता हूं उधर से भी राजनीतिक बयानबाजी नहीं होगी और नहीं होनी चाहिए।
सर, एनआरसी को लेकर घमासान मचा हुआ है, लेकिन संघ प्रमुख मोहन भागवत ने एनआरसी को लेकर कहा है कि जो भी जायज़ लोगों को वो आएंगे इसमें।
भारत का संविधान बड़ा स्पष्ट है। जो भारत का नागरिक है, जो भारत में बोनाफाइडी ढंग से रह रहा है या संक्षिप्त काल के लिए एक इजाज़त के साथ वैध रूप से रह रहा है, उसे भारत की भूमि पर रहने का पूरा अधिकार है। और जो नहीं है, न गैर कानूनी ढंग से रह रहा है, चाहे जिस जाति धर्म का हो, उसे एक क्षण भी भारत की भूमि पर रहने का अधिकार नहीं है। इसमें लिंग, जाति या धर्म के आधार पे भारत की नागरिकता को नहीं बांटा जा सकता।
शुक्रिया इनसे बातचीत करेंगे। कैप्टन दीपक शर्मा के साथ अविनाश तिवारी, ABP Ganga, दिल्ली।
सबसे पहले खबरें पाने के लिए ABP Ganga को YouTube पर सब्सक्राइब कीजिए, Facebook पर लाइक कीजिए। Facebook पेज है www.facebook.com/abpganga। Twitter पर भी फॉलो कीजिए। हमारा Twitter हैंडल है twitter.com/abpganga।